वेलकम टू माई चानल, आज हम बनाएंगे मतर कचौरी, मतर की कचौरी बनाना बहुत ही असान है, इस वीडियो में हम स्टेप बाई स्टेप बताएं हैं कि मतर की कचौरी को कैसे बनाना है, यहां हम सोडा का इस्तमाल नहीं किये हैं, फिर भी यह कचौरी बहुत ही खास्ता तो चलिए आज की हम इस मज़ेदार मटर की कच्वडी की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले हम डो बना कर तयार कर लेंगे, तो यहां हम एक कप मैदा लेंगे, आप मैदे की जगा आटे का भी इस्तमाल कर सकते हैं, अब हम इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच लेकिश के नमक, फिर इसमें डालेंगे अजवाइन, तो एक चौठ राही चम्मच अजवाइन डाले, अजवाइन को पहले हातों से इस तरह से थोरा सा क्रेश कर लेreg मैदे में डाले, अब वहीं मैदे में डालेंगे तीन बरे चमच रिफाइन ओपाइल, ऑप घिका भी इ फिर इसके बार पानी डाल कर एक दो बनाएं, हाथ में थोड़ेसे हम मैडे को इस थरह से लेंगे और बाइन करके देखेंगे, अगर ये बाइन है, इसका मतलब इसका तेक्ट्चर जो है सही है, तो अब हम इसमें थोड़े तोड़े पानी डालें और इसका एक दो भार के तकारो के निजने के यह जोँ इस पानी आदे लेगे लिए डाल संस्राइब मेदे हैं और दूसरे स्टेप में चाहें gegen 1 talk म भा उपिष्ण मटर के इस्तिमाल करें एम चाहे तो फ्रोजन मटर भी यूज कर सकते हैं सबसे पहले हम एक जार लेंगे उसमें हम सारे मतर को डालेंगे तो मतर को आप पहले अच्छे से दोले उसके बाद जार में डाल दे अब हम इसमें डालेंगे एक हरी मिर्च हरी मिर्च डालने के बाद इसमें हम एक इंच अधरक का टुकरा डालेंगे और धकन बन करके इसका एक दरदरा पेस्ट बना लेंगे पानी का इस्तिमाल नहीं करना है तो ये देखिए हमारा मतर का ये पेस्ट बन कर तयार है यहां हम थोड़ा दरदरा पेस्ट बनाए है अब हम मतर को कुछ मसालों के साथ फ्राई करेंगे तो चलते हैं स्टेप 3 में यहां हम एक पैन चड़ाएं पैन हमारा जैसे ही गरम हो जाएगा हम इसमें दो बरे चमच तेल डाल देंगे तेल हमारा गरम हो गया है अब हम इसमें डालेंगे आदी चोटे चमच जीरा एक चौथाई चमच सौफ सौफ की जगह आप एक चौथाई चमच सौफ का पाउडर भी डाल सकते हैं अब हम इसमें डालेंगे दो चुटकी हिंग मतर की कचोड़ी में हिंग डालना बहुत जरूरी है अब हम इसमें डालेंगे आधी चोटी चमच धनिया पाउडर आधी छोटी चम्मच लाल मिर्ज पाउडर यहां हम कासमीरी लाल मिर्ज का इस्तिमाल कर रहे हैं अब हम इसमें एक तिहाई चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे गैस का फ्लेम लो रखेंगे और सारे मसालों को हम बस एक मिनट तक फ्राई कर लेंगे ग्यास का फ्लेम लो रखना है और बस एक मिनट तक इसे पकाना है लो फ्लेम पर एक मिनट के बाद हम देखेंगे कि हमारा मसाला तो रफ्राई हो गया है अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चमच आमचूर पाउडर और एक चौथाई चमच गरम मसाला पाउडर अब हम इन सभी को अच्छी तरीके से मिला देंगे गयास का फ्लेम लोही रखना है हमें गरम मसालो और आम्चुर पॉडर को मिलाने के बाद, हम इसमें डालेंगे दो चोटे चमच बेसंब बेसंब डालने से कचोरे में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है Normally हम जब भी प्यास की कचोरी बनाते हैं, उसमें भी बेसंब डालते है बेसन डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है खचोरी में अब हम बेसन डालने के बाद मसालों में अच्छी तरह से इसे 2-3 मिनट लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे इस बात का ध्यान रखी कि मीरियम या हाई फ्लेम पर मसालों को फ्राई नहीं करना है लो फ्लेम पर हमें इसे 2-3 मिनट तक फ्राई करना है और उसके बाद अब हम इसमें डालेंगे मतर का पेस्ट मतर का पेस्ट डालने के बाद हम मसालों में इसे अच्छी तरह से और 2-3 मिनट तक लो फ्राई करेंगे तो आप अच्छी तरह से मसालो में इस मटर के पेस्ट को मिला दें और उसके बाद इसे 2-3 मिनट तक फ्राई करें ये देखें, ये मसालो में अच्छी तरह से फ्राई हो गया है, इसका कलर भी हलका चेंज हो गया है अब हम इसमें डाल देंगे आदी छोटी चमश नमक या फिर अपने स्वाद के अनुसार इस बात का ध्यान रखें कि डो में भी नमक है तो उसी हिसाब से आप मटर के पेस्ट में नमक दालें तो ये हमारा मटर स्टफिंग के लिए तयार हो गया है नमक को अच्छी तरह से मिलाने के बाद हम गैस ओफ कर देंगे और अब हम इसमें डालेंगे थोरे से बारिक कटी हुई फ्रेश धनिया पत्ता धनिया पत्ता डालने के बाद हम इसे अच्छी तरह से मिला देंगे और इसे एक बाउल में निकाल लेंगे अब हम चलते हैं स्टेप फोर में कचौरी बनाने के प्रोसेस में सबसे पहले हम थोरे से मिक्षर को हाथ में लेंगे और छोटे छोटे बाल्स बनाकर तयार कर लेंगे तो जितनी कचौरी बनाना है पहले उतने बाल्स बनाकर तयार कर लें अब हम दो को तोरेंगे तो जितनी बरी मटर की बॉल्स है उससे थोड़े से बरे हमें दो तोड़ना है और इसे हाथ से इस तरह से कटोरी के सेप में देना है ये देखे इसी तरह से आप गोल घुमाते रहें और उसके बाद कटोरी के सेप में बनाएं अब हम इसमें एक बॉल को डाल देंगे और इसे इस तरह से चारो तरप से पकड़ कर इस तरह से पैक कर देंगे अच्छे से इसे चिपका देना है ताकि ये खूले ना और ये एक्स्ट्रा जो डो है इसे निकाल देंगे और फिर इस तरह से आप इसे हातों से इस तरह से हलका दबा दें आप चाहें तो हलका बेलन से भी बेल सकते हैं और नहीं तो इस तरह से भी तो ये देखिए हमारा कचौरी जो है बनकर तयार हो गया है इसी तरह हम सारे कचौरी को बना कर तयार कर लेंगे इस प्रोसेस से कचौरी बनाने से कचौरी बनाने में बहुत ही आसानी होती है तो ये चेक कर लेते हैं तो ये देखिए, तेल हमारा meidänीडियम गर्म हए तो भस हमें इतना ही गर्म चाहिए तेल अब हम क्या करेंगे, सारी करेंगे नियुम एको तेल में सावधानी से डाल देंगे गेस का फ्लेम लो मीडियम पर शीवाप और इसे फ्राइ करेंगे high flame पर इसे fry नहीं करना है कचौरी को हमें low medium flame पर fry करना है और इसे हम savधनी से इस तरह ऐसे पलतेंगे क्योंकि ये बहुत ही खासता बनता है ये देखिए बिना soda के भी ये कितना full गया है कचौरी कचौरी को हमें fry करने में maximum 5-7 मेट का समय लग जाता है अगर आप high flame पर कचौरी fry करेंगे तो उपर से ये golden brown हो जाएगा लेकिन अंदर से मैदा कच्चा ही रह जाएगा इसलिए आप इसे low medium flame पर golden brown होने तक fry करें दोनों तरफ से ये देखिए हमारा कचौरी जो है golden brown हो गया है अब हम क्या करेंगे सारे कचौरी को kitchen paper towel पर निकाल लेंगे इसे बनाना बहुत ही आसान है आप बस step by step follow करें ये देखिए कचौरी हमारा बनकर तयार हो गया है अब हम एक plate में इसे serve कर लेते हैं हरे मतर की कचौरी को हम गर्मा गर्म सर्फ करेंगे green चटनी या फिर red चटनी के साथ आप इस ठंड के मौसम में हरे मतर की कचौरी की recipe को जरूर ट्राई करें और अगर अच्छी लगी तो like करें और share करें